Good morning children. बच्चों, हम ग्रेटर नंबर और स्मॉलर नंबर की प्रैक्टिस कर चुके हैं and we also revise them. तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है ग्रेटर देन। तो बेटा, आज मैं आपको बताऊंगी कि ग्रेटर देन क्या होते हैं, उसका साइन क्या होता है, ठीक है। तो बच्चों, सबसे पहले आपको समझना है इसके साइन को। तो बेटा ये देखिए, ये जो आपको साइन दिख रहा है ये ग्रेटर देन का साइन है। किसका साइन है? ग्रेटर देन का। ओके। और बच्चों, अभी मैं आपको बताऊंगी कि ग्रेटर देन क्या होते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए बच्चों, ये क्या है, किसकी पिक्चर है? मंकी की। और बच्चों, मंकी को क्या पसंद है? बनाना। तो बच्चों, इसके लेफ्ट साइड में भी बनानाज हैं और इसके राइट साइड में भी बनानाज हैं। चलो काउंट करते हैं कितनी बनानाज हैं। Let's start counting. One, two, three, four, five, six. Six bananas. तो बच्चों, इसकी लेफ्ट साइड में कितनी बनानाज हैं? सिक्स बनानाज। और राइट साइड में कितनी बनानाज हैं? चलो काउंट करते हैं। Let's start counting. One, two, three. Three bananas. Okay. तो बच्चों, मंकी को बहुत भूख लगी हुई है। तो बेटा वो कौन सी साइड वाली बनाना खाएगा? लेफ्ट साइड वाली या राइट साइड वाली? लेफ्ट साइड वाली, क्योंकि लेफ्ट साइड वाली बनाना ज़्यादा है। कैसे ज़्यादा है? क्योंकि बेटा लेफ्ट साइड में सिक्स बनानाज हैं और राइट साइड में थ्री बनानाज हैं। तो बच्चों, six greater than three. Okay. तो बेटा अभी हम लेफ्ट साइड में ये साइन लगाएंगे क्योंकि इधर ज़्यादा बनानाज हैं, ठीक है। तो बच्चों, ऐसे ही ये आपकी बुक की वर्कशीट है जो अभी आपको मेरी साइड में दिखाई दे रही होगी। बच्चों, इसमें देखिए फर्स्ट नंबर पर लेफ्ट साइड में एप्पल्स हैं और राइट साइड में ऑरेंज हैं। तो बच्चों, सबसे पहले हमें इनको काउंट करना है। Let's start counting. One, two, three, four. Four apples. और ऑरेंज कितनी है? One, two, three. Three orange. तो बच्चों, इसमें हमें चेक करना है एप्पल्स ज़्यादा है या ऑरेंज। तो बच्चों, एप्पल्स ज़्यादा हैं क्योंकि एप्पल्स कितने हैं? फोर। और ऑरेंज कितनी है? थ्री। तो बच्चों, four greater than three. Okay.
नेक्स्ट देखिए बच्चों, लेफ्ट साइड में पेंसिल्स हैं और राइट साइड में इरेजर है। तो बच्चों काउंट कीजिए कितनी पेंसिल और कितने इरेजर हैं। Let's start counting. One, two, three. Three pencils और इरेजर कितने हैं? वन। तो बच्चों थ्री ग्रेटर देन वन। तो बेटा ग्रेटर देन का साइन कहाँ लगेगा? पेंसिल की साइड। ओके, तो बच्चों बाकी सबकी भी आपको सेम ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है और इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। ओके, तो बच्चों आई होप कि आपको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, बट हम इनकी प्रैक्टिस करेंगे, रिवीजन करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है बेटा, ये सेम ग्रेटर नंबर जैसे ही हैं, बट इसमें हमें इनके साइन को पहचानना है। और बच्चों जो इनके साइन हैं, इनके शायद आपके पास स्टिकर्स भी होंगे, तो बेटा आपको चेक करना है कि कौन सी वर्कशीट में यूज होंगे, क्योंकि बेटा मेरे पास बुक्स नहीं है, ये आपको अपने आप ही चेक करना होगा। आप अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हो। ठीक है बेटा, तो बच्चों आज आपको इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है और फ्राइडे एंड सैटरडे को ही व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड करना है। ठीक है, तो बच्चों मिलते हैं कल। Till then thank you and bye bye kids.